प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कक्षा आठवीं विषय हिंदी के आदर्श प्रश्न पत्र दो के बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, उनके बारे में अध्ययन करेंगे। प्रश्न नंबर एक, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हाथ का पर्यायवाची नहीं है? यहाँ हस्त, पाणी, कर ये हाथ के पर्यायवाची है और कटी यहाँ हाथ का पर्यायवाची नहीं है। कटी का अर्थ कमर होता है। प्रश्न नंबर दो, चांदनी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। चंद्रा, तप, कौमुदी, ज्योत्सना ये चांदनी के पर्यायवाची है। यहाँ मयंक चांदनी का पर्यायवाची नहीं है। मयंक का अर्थ होता है चंद्रमा। प्रश्न नंबर तीन, यथार्थ का विलोम शब्द आदर्श। प्रश्न नंबर चार, अथ का विलोम शब्द। अथ का अर्थ होता है किसी काम का श्री गणेश करना, श्री गणेश या शुरुआत करना, तो यहाँ अथ का विलोम शब्द इति होगा। प्रश्न नंबर पाँच, किसमें स्व उपसर्ग नहीं है? यहाँ स्वदेश में स्व उपसर्ग है, स्वराज्य में स्व उपसर्ग है, स्वतंत्र में स्व उपसर्ग है, यहाँ स्वयंवर में स्व उपसर्ग नहीं है। प्रश्न नंबर छः, सम उपसर्ग किस शब्द में नहीं है? समकक्ष में सम उपसर्ग है, समकोण में भी है और समतल शब्द में भी है। यहाँ सशर्त में सम उपसर्ग नहीं है। प्रश्न नंबर सात, राजपुताना में कौन सा प्रत्यय है? राजपुताना में आना प्रत्यय है। प्रश्न नंबर आठ, बुद्धिमान में प्रत्यय है, बुद्धिमान में मान प्रत्यय है। प्रश्न नंबर नौ, दाता शब्द का स्त्रीलिंग होगा दात्री। प्रश्न नंबर दस, मोर का लिंग बदलो। मोर का हम लिंग बदलेंगे तो मोरनी हो जाएगा। प्रश्न नंबर ग्यारह, हिंदी में वचन के कितने भेद माने गए हैं? हिंदी में वचन के दो भेद माने गए हैं, एक वचन और बहुवचन।
प्रश्न नंबर बारह, निम्नलिखित में से एक वचन का उदाहरण। गमले, बच्चे और हम, ये तीनों शब्द बहुवचन के उदाहरण हैं और लड़का एक वचन का उदाहरण है। प्रश्न नंबर तेरह, समास बताओ। पीताम्बर में कौन सा समास है? पीताम्बर में बहुव्रीहि समास है। प्रश्न नंबर चौदह, मृगनयनी में कौन सा समास है? मृगनयनी में कर्मधारय समास है। प्रश्न नंबर पंद्रह, सज्जन में संधि है। सज्जन में व्यंजन संधि है। सत जमा में जन, तो यहाँ तय का जय हो जाएगा। प्रश्न नंबर सोलह, देवालय में संधि है। देवालय में दीर्घ संधि है। प्रश्न नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण कौन सा वाक्य है? सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे प्रेरणार्थक क्रिया की परिभाषा क्या होती है। जहाँ कर्ता खुद कार्य न करके किसी दूसरे से कराए वहाँ प्रेरणार्थक क्रिया होती है। तो यहाँ प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण ये अ विकल्प वाला जो वाक्य है ये है। यहाँ वह कर्ता खुद काम न करके किसी दूसरे सीता से करवा रहा है, तो यहाँ ये प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण है। प्रश्न नंबर अठारह, कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं? कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। प्रश्न नंबर उन्नीस, कान कतरना मुहावरे का अर्थ बताइए। कान कतरना मुहावरे का अर्थ होता है बहुत चालाक होना। चिकना घड़ा मुहावरे का अर्थ क्या होगा? चिकना घड़ा मुहावरे का अर्थ बेशरम होता है। प्रश्न नंबर इक्कीस, किस वाक्य में अपादान कारक है? यहाँ अपादान कारक की परिभाषा क्या होती है? जहाँ किसी चीज़ का अलग होना पाया जाए वहाँ अपादान कारक होता है। यहाँ हिमालय से गंगा निकलती है, इस वाक्य में अपादान कारक है।
प्रश्न नंबर बाईस, बंदर पेड़ पर बैठा है वाक्य में कौन सा कारक है? जहाँ क्रिया के क्रिया के आधार का बोध हो, वहाँ अधिकरण कारक होता है। तो ये ये वाक्य अधिकरण कारक का उदाहरण है। प्रश्न नंबर तेईस, निम्न इनमें से कौन सा शब्द मूलावस्था है? ये विशेषण की तुलना की अवस्था है। विशेषण की तुलना की तीन अवस्थाएँ होती है, मूलावस्था, उत्तरा अवस्था और उत्तमावस्था। ये विशेषण की तुलना की तीन अवस्थाएँ होती हैं। मूलावस्था विशेषण की पहली अवस्था होती है, तो इसका उदाहरण सुंदर शब्द है। प्रश्न नंबर चौबीस, इनमें से कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा है? समूहवाचक संज्ञा की परिभाषा होती है जिससे समूह या समुदाय का बोध हो उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। तो यहाँ सभा समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण है। प्रश्न नंबर पच्चीस, प्रयोग की दृष्टि से विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? विशेषण दो प्रकार के होते हैं। प्रश्न नंबर छब्बीस, ट वर्ग का उच्चारण स्थान मूर्धा। प्रश्न नंबर सत्ताईस, निम्नलिखित में से कौन सा एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? संयुक्त व्यंजनों की संख्या चार है, श, त्र, ज्ञ और श्र। तो ये संयुक्त व्यंजन है, ये वर्ण भी संयुक्त व्यंजन है और ये वर्ण भी संयुक्त व्यंजन है, तो यहाँ स संयुक्त व्यंजन का उदाहरण नहीं है। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, सिलारपुर शब्द किस संज्ञा का उदाहरण है? सिलारपुर व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। व्यक्तिवाचक संज्ञा की परिभाषा क्या होती है? जहाँ किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान का बोध हो, तो यहाँ स्थान का बोध हो रहा है, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। प्रश्न नंबर उनतीस, पुरुषवाचक सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। प्रश्न नंबर तीस, कोई और कुछ किस सर्वनाम के उदाहरण है? कोई और कुछ अनिश्चयवाचक सर्वनाम के उदाहरण है। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।